तो दोस्तों, काबुली चने के छोले, काबुली चने की टिक्की तो आपने बहुत खाई होंगी। क्या आपने काबुली चने की ऐसी चटपटी और हेल्दी चाट खाई है? तो चलिए आज बनाते हैं कुछ नया। Namaskar doston, Mamta ki Rasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ बिल्कुल ठेले की तरह काबुली चने की चाट। मेरी ये recipe आपको pasand aaya तो video को like कीजिएगा, share कीजिएगा, channel को subscribe कीजिएगा, bell icon ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो चलिए देर किस बात की, शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने ले लिया है काबुली चना और ये छोटा वाला चना लिया है मैंने, इसे ओवरनाइट सोक करके अच्छे से बॉयल कर लिया है। जैसा हम छोला बनाने के लिए चने को बॉयल करते हैं उसी तरीके से बॉयल कर लिया है। अब इसे एक साइड में रखेंगे और यहाँ पे दो उबले आलू लेंगे। आलू पूरी तरीके से ऑप्शनल है इस चाट में, लेकिन आलू डालने से चाट का मज़ा बहुत ही बेहतरीन हो जाता है, तो आलू ज़रूर डालिएगा। आलूओं को मैंने 10 से 15 मिनट के लिए उबाल के फ्रिज में रख दिया था, जिससे आलू अच्छे से टाइट हो गए हैं। अब इसे छील के इस तरीके से छोटे-छोटे पीसों में कट कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, मैंने सारे आलूओं को इसी तरीके से कट कर लिया है, आप वीडियो में देख पा रहे हैं। तो दोस्तों ये चाट बनाना बहुत आसान है और ये बहुत ज़्यादा हेल्दी है। और जब भी हमारे घर में छोले बनते हैं तो मैं स्पेशली थोड़े से चनों को यानी छोलों को निकाल लेती हूँ इस चाट को बनाने के लिए। हमारे घर में ये चाट सबको बहुत pasand है। तो यहाँ पे देखिए बातों ही बातों में आलूओं को कट कर लिया है मैंने। अब इसे रख देते हैं एक अलग बाउल में। ये देखिए आलूओं को तुरंत उबाल के तुरंत कट करेंगे तो नहीं कट हो पाएगा, इसलिए आप इसे थोड़ी देर के लिए फ्रिज में जरूर रखिएगा। ये देखिए पूरी तरीके से ठंडा होने के बाद कट किया है। और यहाँ पे देखिए मैंने चाट के लिए धनिया बारीक कट किया है, हरा धनिया है, और बारीक प्याज कट कर लिया है, बारीक टमाटर कट किया है, बारीक खीरे को भी कट करके मैंने रख लिया है, बारीक हरी मिर्च और एक नींबू का रस। ये सारी चीजें चाट में जाएंगी तो चाट का मजा तो दुगना हो जाएगा। तो चलिए अब इसे एक साइड में रखते हैं और शुरू करते हैं चाट को बनाना। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले फ्राइंग पैन रखेंगे गैस पे और फ्राइंग पैन को अच्छे से गर्म करिएगा। उसके बाद हाफ टी स्पून ऑयल डाल दीजिएगा या फिर घी डाल सकते हैं, जो भी आप pasand करते हैं उसे डाल दीजिएगा। इस तरीके से फैला लेंगे फ्राइंग पैन में अच्छे से और जब ये अच्छे से गर्म हो जाए तब हम इन आलूओं को डाल देंगे, क्योंकि आलूओं को आप थोड़ा सा फ्राई करके डालेंगे तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैं आलूओं को फ्राई कर ले रही हूँ।
ये देखिए, आलूओं को इस तरीके से फ्राई कर लेंगे, अच्छे से अलट पलट के फ्राई करेंगे। इसका कलर भी हल्का चेंज हो जाएगा और आलू चाट में बहुत ही स्वादिष्ट लगेंगे। ये देखिए, इस तरीके से मैं कर रही हूँ फ्राई इसे। ये देखिए, आप देख पा रहे होंगे कलर हल्का सा चेंज होने लगा है। जब ये अच्छे से चेंज हो जाए कलर इसका, तब आप आलूओं को अलग बर्तन में निकाल लीजिएगा। तो थोड़ी देर तक इसी तरीके से आलूओं को कर लेते हैं फ्राई। ये देखिए, बहुत अच्छे से सुनहरा कलर आ चुका है, आलू हो चुके हैं फ्राई। अब मैं इसे अलग बाउल में निकाल लेती हूँ। तो ये देखिए, एकदम अच्छे से चाट में जाने के लिए आलू हो गए हैं फ्राई। तो चलिए, वही फ्राइंग पैन मैंने रख लिया है दोबारा से गैस पे और अब डालेंगे वन टीस्पून ऑयल। ऑयल डालने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा हींग। हींग से इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा हो जाता है और हींग डालने से चाट को पचाने में भी आसानी होती है, क्योंकि kabuli chane ki chat है और चना पचने में थोड़ा सा टाइम लेता है। तो चलिए यहाँ पे थोड़ा सा हींग डाल देंगे हम और हींग को बहुत ज़्यादा जलाइएगा मत। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पे दो पिंच हींग डाल दिया है और जैसे ही हमारी हींग अच्छे से थोड़ी सी खुशबू देने लगेगी और चटकने लगेगी तो हम इसमें अदरक, लहसुन, हरी मिर्च और धनिए का एक चम्मच पेस्ट डाल देंगे। इससे चाट का मज़ा कई गुना बढ़ जाता है। इस पेस्ट को बिल्कुल मिस मत करिएगा, क्योंकि इस चाट में इस पेस्ट का स्वाद गजब का आता है। आप डालेंगे और चाट बनाएँगे तभी आपको पता चलेगा। यहाँ पे देखिए, जैसे ही पेस्ट को हल्का सा भून लिया है ताकि इसका कच्चापन चला जाए, जैसे लहसुन वगैरह का जो कच्चापन है वो निकल जाए। उसके बाद हमने ये डाल दिए हैं छोलों को, जो छोले हमने पहले से बॉईल करके रखे थे। इसे डालने के बाद हल्का सा इस तरीके से चलाते हुए फ्राई करेंगे। इस तरीके से जब फ्राई कर लेते हैं छोलों को तो चाट बहुत ही स्वादिष्ट हो जाती है। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा नमक डाला है, नमक कम ही डालिएगा। उसके बाद हमने थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर, थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा मैंने डाला है इसमें चाट मसाला। तो इन सारी चीज़ों को डालने के बाद हम अच्छे से इसे चला देंगे। ये देखिए, चाट मसाला भी कम ही डाला है क्योंकि हम आगे भी इसमें चाट मसाले का यूज़ करेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से चला देंगे और बस थोड़ी ही देर तक 30 सेकेंड तक मसालों को थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे ताकि जो हल्दी वगैरह है वो अच्छे से पक जाए, उसका कच्चापन चला जाए। और ये देखिए, छोले देखने में भी लाजवाब लग रहे हैं थोड़े से मसालों के साथ। तो इस तरीके से थोड़ी देर तक छोलों को हमने भून लिया है और भूनने के बाद अब हम करेंगे गैस की फ्लेम को बंद और छोलों को एक बड़े से मिक्सिंग बोल में डाल देंगे। ये देखिए, यहाँ पे डाल देती हूँ। आप देख पा रहे होंगे छोले बहुत ही अच्छे दिख रहे हैं। अब इसमें डालेंगे बारीक कटी हरी मिर्चें। मिर्चें आप जैसा पसंद करते हो, थोड़ा ज़्यादा या थोड़ा कम डाल सकते हैं। और इसके बाद डाल देंगे बारीक कटा हुआ खीरा। इसमें जो चीज़ें आपको नहीं पसंद है उसे स्किप कर सकते हैं। इसके बाद मैंने बारीक कटा हुआ टमाटर डाल दिया है, बारीक कटी हुई प्याज भी डाल देंगे। ये देखिए, अब यहाँ पे डालेंगे बारीक कटी हुई हरी धनिया। अब इन सारी चीज़ों को डालने के बाद उन आलूओं को डाल देंगे जो हमने पहले ही फ्राई करके रखा था। तो देखिए, चाट का मज़ा दोगुना करने के लिए इन आलूओं को ज़रूर डालिए। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ा सा नमक, क्योंकि जो हमने सैलेड डाले हैं उसमें नमक बिल्कुल नहीं है, इसलिए थोड़ा सा नमक और चाट मसाले का यूज़ हमने बाद में भी किया है। अब हम एक नींबू का रस इस तरीके से निचोड़ के डाल देंगे, बीज वगैरह बाहर निकल जाए। इस तरीके से नींबू के रस को डालने के लिए आप पहले हाथों को अच्छे से वॉश कीजिएगा, उसके बाद इस तरीके से नींबू को हाथों पे निचोड़ लीजिएगा, इसके बीज वगैरह बाहर हो जाएंगे और चाट में इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आएगा। इन सारी चीज़ों को डालने के बाद अब हमें करना कुछ नहीं है, इन सारी चीज़ों को अच्छे से चम्मच से मिला लेना है। तो ये देखिए, इन सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिलाएंगे इस तरीके से। तो ये देखिए, यहाँ पे बहुत ही हेल्दी और बहुत ही testi चाट मिनटों में बनके तैयार है। ये देखिए, आप इसे सुबह के नाश्ते में खाइए या फिर शाम के चाय के साथ खाइए। जब आपका चटपटा खाने का मन हो तो फटाफट ऐसी चाट बना के खा सकते हैं। और चलिए, जैसे बिल्कुल बाजार में सर्व करते हैं उसी तरीके से गर्मा-गर्म इस चाट को कर लेते हैं सर्व। ये देखिए, मेरी ये recipe कैसी लगी, recipe pasand aai हो तो video को like कीजिएगा, share कीजिएगा, channel subscribe कीजिएगा। मिलते हैं नई recipe में। बाय बाय दोस्तों।